फिटकरी से पथरी का इलाज कैसे करें? पथरी को इंग्लिश में kidney stone कहते हैं। इसमें आपके किडनी में छोटा पत्थर बन जाता है, जो काफी दर्दनाक होता है। सामान्यतः इसके इलाज के लिए आपको सर्जरी करवानी पड़ती है, लेकिन आज यहाँ हमने कुछ ऐसे घरेलू और आयुर्वेदिक उपाय बताए हैं जिससे आपकी पथरी बिना सर्जरी के निकल जाएंगी। यहाँ दिए गए सभी उपाय आयुर्वेदिक हैं, इसलिए इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप जब चाहे तब नुस्खे आजमा सकते हैं। पथरी होने का कारण क्या है? लोगों में पथरी होना काफी आम बात है। इसका कारण लंबे समय तक मूत्र विसर्जन न करना और कम पानी पीना है। कम पानी पीने की वजह से आपके शरीर में क्षार की मात्रा बढ़ जाती है। ज्यादा समय तक आपने पेशाब को रोकने की वजह से आपकी किडनी में इस क्षार की छोटी-छोटी गोलियां बन जाती है, जो बाद में छोटा पत्थर बनता है और बहुत दर्द पहुंचता है। पथरी होने के लक्षण क्या हैं? पथरी रोग किडनी की बीमारी है, उसलिए इसके सारे लक्षण पेशाब से पता चल जाते हैं। पेशाब करते समय पसली के नीचे दर्द होना, पेशाब में दिक्कत होना और खून आना, उल्टी होना और जी मचलना, कम पेशाब आना और दुर्गंध आना, बार-बार पेशाब आना। फिटकरी से पथरी का इलाज कैसे करें? पथरी को निकालने के लिए फिटकरी को पानी में उबाल ले, फिर उस पानी को सुबह, दोपहर और शाम पिए। इससे आपकी किडनी में स्टोन होगा वो गलने लगेगा। बाद में वो धीरे-धीरे करके पेशाब से निकल जाएगा। फिटकरी का पानी पीने वाले पानी में मिलाकर पीजिए, इससे आपकी पथरी ठीक हो जाएंगी, साथ में आपके किडनी की सूजन भी कम हो जाएंगी। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। फिटकरी में ऐसे गुण होते हैं जिसकी मदद से वो स्टोन को पिघला देती है।
पथरी के कुछ अन्य घरेलू उपचार। नींबू से पथरी का इलाज कैसे करें? एक ग्लास पानी लीजिए और उसमें एक पूरा नींबू निचोड़कर पी जाइए। अगर आपको नींबू पानी थोड़ा खट्टा लगे तो उनसे थोड़ा नमक डालिए। अगर आप सुबह शाम एक एक ग्लास नींबू पानी पिएंगे तो आपकी पथरी की समस्या हल हो जाएंगी। नींबू में रस में ऐसी औषधीय गुण होते हैं जो आपके किडनी में बनने वाले पत्थर को रोकता है और बने हुए पत्थर को छोटे-छोटे टुकड़ों में विभाजित कर देता है। जब ये पत्थर छोटे बन जाते हैं तब वह आराम से आपके शरीर से बाहर निकल जाते हैं। लहसुन से पथरी का इलाज कैसे करें? आप लहसुन की दो से तीन किलियां लें, उसे थोड़े नमक के साथ चबाएं और ढेर सारा पानी पीजिए। आप इसकी पेस्ट बनाकर निगल सकते हैं। दिन में ऐसा दो बार करिए। लहसुन में ऐसे केमिकल होते जो पथरी से जुटाकर उसे तोड़ डालते हैं। बाद में पथरी आपके पेशाब से बाहर निकल जाएंगी। बियर से पथरी का इलाज कैसे करें? आपने सुना होगा कि बियर पीने से पथरी खत्म हो जाती है, तो ये बात एकदम सच है। अगर आप एक साथ ज्यादा मात्रा में बियर पिए तो आपकी पथरी तुरंत निकल जाएंगी। बियर ज्यादा पीने से आपको पेशाब जोर की आएंगी, इसी वजह से पथरी भी जल्दी निकल जाएंगी। ध्यान रहे, आप हल्की बियर पिए। ज्यादा भारी और नशे वाली बियर पीने से आपको नुकसान भी हो सकता है। जामुन से पथरी का इलाज कैसे करें? जामुन एक ऐसा फल है जो पथरी को भगा सकता है। जामुन में ऐसी खासियत है कि वो पथरी को तोड़ डालता है। आप जामुन खा सकते हैं और उसका रस निकलकर पी सकते हैं। जामुन का रस पीना ज्यादा फायदेमंद होता है। अगर आप ज्यादा जामुन का रस पिएंगे तो आपको जल्दी राहत होगी।
अलसी से पथरी का इलाज कैसे करें? अलसी एक आयुर्वेदिक औषधीय के रूप में कम करती है। आपको अलसी को पीसकर पानी में उबालना है, फिर उस पानी को छान कर पीना है। आपको सुबह और शाम एक एक गिलास अलसी का काढ़ा पीना है। अलसी की मदद से आपकी पथरी छोटी हो जाएंगी, जिसकी वजह से पथरी मूत्र विसर्जन के साथ बाहर चली जाएंगी। अगर आपको बार-बार पथरी की समस्या होती है तो आप इसका नियमित सेवन कर सकते हैं। मूली से पथरी का इलाज कैसे करें? मूली के रस में औषधीय गुण होते हैं। अगर आप सुबह और शाम 50 मिलीलीटर जितना मूली का रस पीते हैं तो आपके पथरी की समस्या जल्दी खत्म हो जाएंगी। मूली का रस पथरी का रामबाण इलाज है। मूली के रस में ऐसे केमिकल पाए जाते हैं जो आपकी किडनी में से पत्थर को निकलता है और नए बनने वाले पत्थर को रोकता है। अगर आप नियमित इसका सेवन करेंगे तो आपको जल्दी रिजल्ट मिलेंगे।